रविवार का दिन था सामानने दिनों की तरह मुंबई हवाई अड़े से स्पाइस जट के एक प्लेन SG 945 ने उडान भरी थी ये फ्लाइट मुंबई हवाई अड़े से पश्चिम बंगाल के दुर्गापूर एरपोर्ट के लिए रवाना हुई थी करीब दो घंटे की उडान में सब कुछ सामानने ही था प्लेन भी ठीक था कि स्थिती में बस दुर्गापूर एरपोर्ट पर लेंडिंग की तयारी में था तभी कुछ ऐसा घटा कि सब सन्न रहे गए लगा मानो उड़ता विमान हवा में गोते लगाते हुए किसी बड़ी दुरगटना का शिकार हो जाएगा विमान में अब तक जो यातरी शांत बने हुए थे वे अचानक सकते में आ गए उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि ये सब क्या हो रहा है हवा में खतरनाक धंक से लड़कड़ाते विमान में कई यातरी अपनी सीट पर यहां वहां पर टकराने लगे उनमें से कुछ यातरी जखमी भी हो गए लेकिन गनीमत ये रही कि कुछ ही देर के बाद प्लेन के पाइलेट्स ने उस पर मियंतरन हासिल कर लिया और प्लेन की हवा यड़े पर सुरक्षित लेंडिंग करा दी गई इस हादसे से यातरी दहशत में थे 11 यातरी ऐसे थे जो घायल हो गए थे उन्हें एरपोर्ट से सीधा अस्पताल ले जाया गया जहां उनका इलाज चल रहा है सब कुछ शान्त हुआ तो ये मालूम पड़ा कि स्पाइस जेट की फ्लाइट संख्या SG-945 दरसल एक तूफान में फज गया था एर टर्बुलेंस ऐसा था जिसने पूरे विमान को जखजोर कर रख दिया था इस मामले को अब डीजी सीये ने पूरी गंभीरता से लिया है मामले की जाच करने के लिए टीम का गठन कर दिया गया है जो इस पूरे हाथसे की हर पहलू से जाच करेगी ये हाथसा ऐसा था जिसने विमान को कुछ अंदुरूनी रुकसान भी पहुँचाया इस जबरदस्त एयर टरबूलेंस की वजह से प्लेन के अंदर लगे रैक्स टूट गए और उस पर रखा सामान यात्रियों पर गिर पड़ा जिससे उन्हें चोटे भी आई इसे लेकर विमान में सवार यात्रियों ने बताया कि उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि जैसे उनकी सीठी उखड़ जाएगी कुछ यात्रियों ने बताया कि उन्हें खिड़की से बाहर कड़कती हुई बिजली दिखाई पड़ी इस मामले में शिरुवाती तोर पर अधिकारियों का ये अनुमान है कि ये एक बहुत बड़ा संकट था जो टल गया इस खबर में फिलहाल इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहे वन इंडिया हिंदी के साथ